दोस्तों आपने देखा कि कैसे हमारी ये जो ब्लैक वाली फोटो है ये कंप्लीट गोरा शो कर रहा है, है ना। तो इसको कवर करने के लिए चलिए मैं आपको पूरी स्टेप्स एकदम स्टार्ट टू एंड दिखाता हूँ, ठीक है ना। चीजें आपको बिल्कुल समझ में आएंगी। आप प्लीज कंप्लीटली पूरी वीडियोस देखो और ट्राई करो इसको फॉलो करने का अपने लैपटॉप या अपने सिस्टम के ऊपर, तो चीजें बहुत क्लियर होंगी, ठीक है ना। तो देखो सबसे पहले अपन लोग क्या करेंगे, ये वाली फोटो को ओपन कर लेंगे, ठीक है ना, जिस फोटो पे अपने को अप्लाई करना है ये डिजाइन क्लियर है। ओके ना अपने पास दो तीन चीजें अवेलेबल होनी चाहिए। एक तो अपने पास ये लेयर लेयर शो करना चाहिए, then अपने पास ये टूल बॉक्स होना चाहिए, फिर ओके है सारी चीजें, ठीक है ना। तो सबसे पहले क्या करेंगे, ये वाली लेयर की ना आप डुप्लीकेट कर लो। मन है करना है तो ठीक है, नहीं करना है मत करो, कोई दिक्कत नहीं है। बट मैं ये ओरिजिनल वाले लेयर पे काम नहीं करूंगा, मैं डुप्लीकेट वाले लेयर पे काम करता हूँ, ठीक है ना। ओके, अगला अपने को ऑप्शन क्या करना है कि ये जो बैकग्राउंड लेयर है जिसको मैंने डुप्लीकेट किया, इस पे अपने को एक सेट डिफाइन करना पड़ेगा, है ना। तो सेट के लिए क्रिएट अ न्यू सेट, इस वाले पे आप क्लिक करो, यहाँ पे देखो ऑटोमेटिक सेट आ गया और ये फोटो को ना सेट के अंदर डाल देना है। तो ये क्या हो गया कि अभी जो भी अपना काम होगा ना वो सेट के अंदर होगा, मतलब इस सेट के अंदर अपनी इस फोटो को अपने लिए अपन लोग क्या करेंगे, पूरी की पूरी फेयर ग्लो में कवर करेंगे, ठीक है। ओके, अब देखो अपने को करना क्या है, बहुत ज्यादा ऑप्शन डिफिकल्ट नहीं है। आप इस पे कर्सर रखो एंड then ना यहां से देखो एक ऑप्शन आपको शो कर रहा है, लेयर फिल ऑप्शन और एडजस्टमेंट लेयर का ऑप्शन, इस पे आप क्लिक करो और यहां से सॉलिड कलर पे आ जाओ, ठीक है ना। सॉलिड कलर पे आने के बाद आपको यहाँ से ना वो कलर की स्ट्रेंथ, मतलब अपने को फेस को गोरा करना है ना, तो थोड़ा सा येलोनेस पे आते हैं और येलोनेस से अपने को ना वाइटनिंग टोन चूज करना है। मतलब देखो यहाँ पे कलर शो कर रहा है ना, ऐसा अपना फेस को कवर करना है। Now click करते हैं, ठीक है ना। एंड क्लिक करने के बाद अपने को प्रेस करना है कंट्रोल आई, या आप ना इमेज से एडजस्टमेंट में आके इन्वर्ट पे क्लिक कर दो, है ना। तो ये भी ऑप्शन आपको शो कर रहा है। चलो मैंने इन्वर्ट पे क्लिक करके दिखाया, इसकी शॉर्टकट है कंट्रोल आई। अब थोड़ा इमेज को ना मैं बड़ा कर लेता हूँ, ठीक है। अब देखो क्या करना है, अपने को इसको ना ड्रॉ करना है, ठीक है, इस पे वही कलर को। तो थोड़ी सी इमेज को मैं इंक्रीज करता हूँ, ठीक है ना। और चलो कंट्रोल के साथ प्लस बटन प्रेस करोगे ना तो इमेज की साइज इंक्रीज हो जाएगी, ठीक है। अभी क्या करना है ना, इसके चारों ओर अपने को आ, वो वाली कलर को ड्रॉ करना है। तो थोड़ा मैं साइज को बड़ा कर लेता हूँ। साइज साइज कैसे बड़ा होगा, आप देखोगे स्क्वायर ब्रैकेट ना ओपन का ऑप्शन होगा आपके बटन कीबोर्ड में, आप उसको प्रेस करो, या नहीं तो राइट क्लिक करके भी आप इसकी थिकनेस को इंक्रीज कर सकते हो, ठीक है ना। यहाँ से आप इसकी थिकनेस को यहाँ से भी इंक्रीज कर सकते हो, तो जैसा आपको सही लगे, ठीक है ना। ओके, मैं एक सेकंड फिर से मैं कवर करता हूँ। थोड़ा सा मैं इसकी साइज को छोटा कर देता हूँ। पहले आउटर एरिया को प्रॉपरली डिफाइन करना है जिससे चीजें क्लियर लगे, है ना। उसके बाद में अपन लोग इनर एरिया को कवर कर लेंगे। तो इस काम को आपको फास्टली कवर कर लेना है, ठीक है। तो चलो मैं फास्ट फास्ट इसे कवर कर लेता हूँ, ठीक है। जहां जहां पे स्किन्स है, जिस जिस स्किन्स पे अप्लाई करना है, तो ध्यान से इसे कवर कर लीजिए।
ओके, सो अपने को इतना कवर कर लेना है प्रॉपरली, ठीक है ना। अब देखो चीजें ना, जो भी एक्स्ट्रा एरिया आपको लग रहा है उसको, मतलब मैंने आँख को केवल छोड़ा है, अदरवाइज सारी चीजों को मैं कवर कर दिया, ठीक है ना। अब देखो बहुत ही आसान ऑप्शन है, अब अपने को करना क्या है, थोड़ा मैं कंट्रोल माइनस करता हूँ, ठीक है ना, इसकी साइज को थोड़ा सा डिक्रीज करता हूँ, ठीक है, कंट्रोल माइनस से। एंड then यहाँ से ना अपने को लेयर ऑप्शन में आना है, ये जो ब्लेंडिंग वाला ऑप्शन है ना, और यहाँ से आपको चूज करना है सॉफ्ट लाइट, क्लिक करो। देखो अपना यहाँ पे सॉफ्ट लाइट अप्लाई हो गया है ना। अब देखो फेस में थोड़ी चेंजेस लाना है ना, तो अपने को क्या करना है, इमेज से एडजस्टमेंट में अभी और थोड़ा अपने को थोड़ा कवर चाहिए, तो यहाँ से मैं कर्व्स पे क्लिक करता हूँ, ठीक है ना, और कर्व्स को ना थोड़ा सा मैं इंक्रीज कर देता हूँ, थोड़ी सी इनहेंसमेंट फेसेस पे आ रही है, अपने को ज्यादा इनहेंसमेंट नहीं लाना है, ठीक है ना। ओके, तो अभी देखो अपना जो फोटो था कुछ इस तरीके का था, ठीक है ना, और अभी अपना ऐसा दिख रहा है फोटो, ठीक है। अगर अपने को इसका लिप का कलर भी थोड़ा बहुत चेंज करना है तो अपने को सेम फंडा वही अपनाना है ना। तो सेट के अंदर अपन लोग करेंगे क्या, फिर से वही काम करेंगे, ठीक है ना, कि अपने लोग को ना यहाँ से कलर डिफाइन कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, फिर से कलर डिफाइन करेंगे, क्लिक करेंगे एंड यहाँ से सॉलिड कलर पे आएंगे एंड चलो रेड कलर में यहाँ पे डिफाइन रेड कलर आपको चूज करना है लिपस्टिक के लिए, तो लिप यूज करना है। एंड सेम प्रोसेस में कंट्रोल आई से इन्वर्ट या इमेज से एडजस्टमेंट, और फिर से इन, इसकी साइज को थोड़ा सा इंक्रीज कर लो एंड प्रॉपरली आपको देखो थोड़ा ड्रॉ अच्छे से करना है। अगर आप ड्रॉ सही तरीके से करोगे ना तो चीजें बहुत अच्छे से कवर होंगी। काफी काफी लोग गलती क्या करते हैं कि वो लोग ना प्रॉपरली हमें जितनी एरिया की रिक्वायरमेंट है, जितने एरिया में अपने को वो चेंजेस चाहिए, बस उतना ही हम लोग ड्रॉ कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे ड्रॉ कर लेता हूँ, ठीक है। ओके, now अपने को करना क्या है, कंट्रोल माइनस एंड then फिर सेम प्रोसेस, यहाँ पे क्लिक करेंगे एंड सॉफ्ट लाइट पे क्लिक करेंगे। ना देखो यहाँ पे अपने यहाँ पे डिफाइन हो गई। अगर आप इसकी लेवल को थोड़ा डिक्रीज करना चाहते हो तो यहाँ से ओपेसिटी पे जाओ और थोड़ा सा कम कर दो इसे। देखो काफी ज्यादा कम नहीं करना है, थोड़ा बहुत कम करना है, अपना एकदम कलर टोन मैच होता रहे, ऐसा भी ना लगे कि हम लोग काफी रेड कलर इसमें थोप दिए हैं, तो ऐसी ऑप्शन जनरेट नहीं होनी चाहिए, चीजें एकदम क्लियर होनी चाहिए। तो थोड़ा अपने हिसाब से मैनेज कर लो, ठीक है। अभी अब आप देखो हमारी पहले कुछ इस तरह से थे और नाउ अभी हमारी कुछ इस तरह से दिख रही है। तो फ्रेंड्स I think आपको ये समझ में आया होगा कि कैसे हम लोग एक ब्लैकनेस इमेज को कैसे गोरा कर सकते हैं, ठीक है ना, फेयर ग्लो मतलब एक अच्छी लुक प्रोवाइड कर सकते हो। अगर कोई इशू है तो प्लीज आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखो, और कोई वीडियो आपको चाहिए तो आप उसके लिए भी रिक्वेस्ट कर सकते हो। Thank you.